हेलो नमस्कार दोस्तो दोस्तो स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर दोस्तो क्या आप एक अच्छी सी साइकल खरीदने की सोच रहे हैं और आपके जो बजट है वो काफी कम है यानि की 5-6,000 रुपए में आपको बहुत सारी साइकल देखने को नहीं मिलेंगी औ दोस्तो आज की वीडियो में आपके लिए लेके आया हूं काफी रिसर्च और काफी सोच समझ के सेलेक्ट करके लेकर आया हूं और दोस्तो इस टापिक पर मैंने फिछले साल पही एक वीडियो बनाई थी जिसके ओपर आप लोगों के कमेंट्स भी आये थे तो ये उस की वीडियो मिलती रहेंगी तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों जो सबसे बड़ा का 16- rub advisor देखने को मिल जाता है और इसका जो फ्रेम वह बना हुआ है रोबस्ट च प्रेइल से इसके रापको ऐटीन इंच्श का फ्रेंग देखने को मिल जाता है और दोस्तों की जो रिम है वह भी सप्री से बनी हुई है स्टील से बनी होने के वज़े से दोस्तों काफी मसब जो quick release का reliever होता है उसको खींच के seat को कहीं पे भी बिना tool के adjust कर सकते हैं इसके उपर आपको matte finish paint देखने को मिलता है जो कि काफी अच्छी quality का paint इस पर आता है इसके अंदर आपको V-brakes देखने को मिल जाते हैं दोस्तो इस budget में आपको disc brake तो किसी भी cycle में नहीं मिलेंगे लेकिन जो इसमें V-brakes आपको मिलेंगे या फिर आगयाने वाली cycles में मिलेंगे वो काफी अच्छी quality की होने वाले हैं इसके अंदर आपको wide MTB tire देखने को मिलते हैं जो कि आपको road पे काफी अच्छी grip प्रॉइड करेंगे और हल्की full के off-roading आप इससे कर पाएंगे इसमें आपको front और rear में reflector देखने को मिलता है और इसके जो tire है उसमें reflector देखने को मिल जाते हैं दोस्तो इस cycle के साथ आपको stand भी देखने को मिलता है और यह cycle है वो आती है 85% assembled तो जब आप इसको online order करेंगे और यह आपके घर पे deliver हो जाएगी तो आपको इसको 15% खुद assemble करना पड़ेगा उसके लिए company जो tools है इसी के साथ आपको include करके देगी इसके उपर आपको 6 महिने के warranty देखने को मिल जाती है और अगर बात करें इसके price की तो इसका जो price वो है around 5700 रुपे के आसपास दोस्तो एक बात और मैं आपको बता दूँ कि जो price मैं आपको बता रहा हूँ यह video बनाते समय के price है हो सकता है कि जब आप video देख रहे हों तो इनकी जो price वो कम या जदा हो गई हो तो इसलिए जितीव cycle मैं आपको दिखाने वाला हूँ आगे उन सभी के links आपको description box में मिल जाएंगे और comment box में मिल जाएंगे तो वहाँ पर जाके आप इनकी जो current prices चल रही है उनको ज़रूर चेक कर लेना दोस्तो नमबर 4 पर है leader brand की urban girl cycle इसके अंदर आपको 26 inch का wheel size देखने को मिल जाता है और इसका जो frame है वो बना हुआ है high quality steel material से इसका जो frame है वो है 18 inch का और दोस्तो इसके अंदर आपको high grip handle bar देखने को मिलता है तो high grip होने के विजिसे जो बैटने का posture होता है इस cycle पर काफी comfortable रहता है इसके अंदर आपको steel की rim देखने को मिलती है और दोस्तो इसमें आपको soft PU saddle देखने को मिलता है saddle बोले तो इसकी जो seat है वो इसके अंदर आपको soft handle grips देखने को मिलती है और दोस्तो इसमें भी आपको V brakes देखने को मिल जाते है इस cycle में आपको wide यानि की चौड़े टायर देखने को मिल जाते है और दोस्तो इस cycle के साथ आपको कुछ accessories मिलती है जैसे कि front reflector, rear reflector, tire reflector, side stand और mud guard यह cycle आती है 90% assembled और बाकी assemble करने के लिए आपको इसके साथ tools मिल जाएंगे दोस्तो इस cycle है यह best रहेगी girls के लिए और ladies के लिए अब अगर बात करें इसके price की तो इसके जो price वो है around 5,900 रुपे के आसपास दोस्तो नमबर 3 पे है Hercules brand की Dinoor cycle इसके इंदर आपको 26-inch का wheel देखने को मिल जाता है और इसका frame है वो बना हुआ है steel material से इसका जो frame है 18-inch और 이 handlebar वो भी steel से बना हुआ है इसमें आपको steel के rim देखने को मिल जाते हैं quick release PU saddle देखने को मिल जाता है दोस्तों इसके अदर आपको V-brakes देखने को मिलते हैं जो कि आते हैं alloy lever के साथ यानि कि जो इसके lever हैं जिसे आप brake लगाएंगे वो alloy से बने हुए हैं तो दोस्तों जो plastic lever होते हैं क्या होते हैं कि अगर आपके cycle healthy full की दर-दर गिर जाये तो तूट जाते हैं लेकिन जो alloy lever होते हैं वो काफी strong होते हैं वो तूटते नहीं है इसके अंदर आपको anti skid pedal देखने को मिलते हैं तो जब भी आप cycle चलाएंगे तो आपके जो पैरों की grip है पर वो काफी अच्छी बनेगी इन anti skid pedal पर और इस cycle के साथ आपको stand और reflector included मिलता है तो रात में अगर आप cycle चलाएंगे तो जिसमें reflector हैं वो पीछे आने वाली गाडियों को बता देंगे कि आगे कोई cycle जा रही है यह दोस्तो 85% assembled condition में आते हैं और बाकी 15% असेंबल करने के लिए टूल्स आपको मिल जाएंगे इसके उपर आपको मिलती है एक साल की complete warranty और अगर बात करें इसके प्राइस की तो इसका जो प्राइस है वो है अराउंड 5,200 रुपए के आसपास दोस्तो नमबर दो पर है Vector 91 brand की Freedom Cycle इसके अंदर आपको wheel size देखने को मिलता है 26 इंच का और इसका जो frame है वो बना हुआ है light weight steel material से जिसकी वज़े से दोस्तो इसका जो weight है वो काफी कम हो जाता है जो की है around 14.3 kg के असपास इसके जो frame का size है वो है 18 इंच और इसके अंदर आपको मिलती है steel की handle bar इसमें आपको rust free steel rim देखने को मिल जाती है तो इसमें आपको rusting की corrosion की या जंग लगने की दिक्कत नहीं आएगी इसके अंदर आपको quickly saddle मिलता है और दूसरे इसमें आपको मिलते है V brakes इसके साथ आपको frame के उपर जो कि काफी इची बात है अब अगर बात करें इसके price के तो इसका जो price है वो है around 5500 रुपे के असपास दोस्तो नमबर एक पर है leader scout cycle इसके अंदर आपको wheel size देखने को मिलता है 26 inch का और इसके frame का size है 18 inch और इसके अंदर आपको high grip handlebar देखने को मिलते हैं तो दोस्तो high grip होने के वज़े से आपको cycle चलाने का poster है वो काफी comfortable रहेगा जिसे कि आप ज्यादा लंबे समय तक cycle चला पाएंगे इसमें आपको steel के rim देखने को मिलते हैं और इसका जो saddle है वो बना हुआ है soft comfortable PU material से इसके नदर आपको wheel brakes देखने को मिलते हैं और इस cycle 500 रुपय के आसपास और दोस्तो आज की वीडियो के लिए बस इतना ही वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक करें और इसी तरह की वीडियो को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं वीडियो में जितनी भी cycle में आपको जाएंगे तो वहां पर जाके आप इनकी प्राइजिस को चेक कर सकते हैं और अगर खरीदना चाहें तो खरीद भी सकते हैं इनके उपर कोई offers वगरा चल रहे हैं तो उनको भी आप उन्ही लिंक्स पर जाके चेक कर सकते हैं धन्यवाद दोस्तो झाल कर सकते हैं तो झाल